सोलन के वाड नमबर 12 में स्थानिये नागरिकों की साहिता के लिए समाज सेवा ट्रस्ट आगे आया है। उशा शर्मा ने मीडिया को दी। उन्होंने बताए कि ट्रस्ट लगातार समाज के उत्थान के लिए काम कर रहा है जो कि सरहनिये कदम है। इस तरह सभी संस्थाएं आगे आकर गरीब जरूरतमन्द लोगों की मदद करनी चाहिए। उशा शर्मा ने बताए कि समाज सेवा ट्रस्ट के सदस्यों ने उनसे संपर किया था और जरूरतमन्द नागरिकों को राशन देने का परस्ताव रखा था। उन्होंने अपने वाड के 20 परिवारों का चैन करके इसकी सूची संस्थान को सौपी थी। इस सूची के आधार पर उन्हें राशन वित्रित किया गया। उशा शर्मा ने बताए कि संस्थान ने उन्हें आशवाशन दिया है कि भविश्यों में भी किसी जरूरतमन्द को अगर साहिता की आवशर्ता होती है तो उसकी यह संभव साहिता उपलब्द करवाई जाएगी। लोगों ने मुझसे संपर किया और इनकी इच्छा था कि हम आपके वाड में गरीब लोगों को जरूरतमन्द लोगों को राशन देना चाहते हैं तो आज मैंने लोग बुलाए हैं तो उनको हम लोग बीसकिट राशन की देंगे और जो बहुत ही जादा मतलब और उसमें सामान दे रहे हैं जैसे तेल और इसमें डेली उसमें आने वाली 11 आइटम्स हैं जिसमें चावल, आटा, तेल, साबून, चीनी, यह एक ट्रस्ट है जो कि टाइम टू टाइम लोगों के गरीब लोगों की मदद कर रहे हैं और यह पीछे से काफी सालों से करते आ सबसे पहले तो मैं धन्यवाद देना चाहता हूं सोलन प्रशाशन का और साथी साथ उशा शर्मा जी का जिन्नों ने हमें यहाँ पर कुछ गरीब लोगों के बारे में हमें सूची दी कि वे लोग जो हैं वो जरूर्त मन्द हैं और हमारा यही टार्गेट है कि जो लोग इ करीब लोग हैं उनको हम थोड़ी थोड़ी मदद करें ताकि वे लोग जो हैं वो अपने एरिया में रहकर सर्वाइव कर सकें संस्ता के परदेश सयोजक जस्वीर सिंग ने बताया कि उनके संस्ता पिछले 20 वर्शों से उत्र भारत में समाजिक कल्यान के लिए काम कर रही ह आज भी उनके संस्ता ने वार्ड नमबर 12 के कुछ जरूरत मंद लोगों की साहिता की है उनके बताया कि इस संस्ता जरूरत मंद लोगों की समय समय पर साहिता करती आ रही है और भविश्य में भी करती रहेगी